हेलो एवरीवन, मैं हूं Kirron Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये फोर्टीन फरवरी से लेकर ट्वेंटियथ फरवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए लिब्राज, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं five of pentacles and two of roses. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये मसले, ये इश्यूज सबके लिए डिफ़र कर सकते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड, मनी फाइनेंसेस से रिलेटेड छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले हैं जहाँ पे या तो आपकी पेमेंट डिले हो रही है या फिर जितना प्रॉफिट आपने एक्सपेक्ट किया था इस वीक आपको लग रहा है कि भाई उतना प्रॉफिट आपको नहीं होगा या फिर किसी किस्म का नुकसान हो रहा है। कुछ के लिए हो सकता है कि किसी ख़ास इंसान से या फिर इन जनरल लोगों से ही आपकी बहुत एक्सपेक्टेशंस थी, बहुत उम्मीदें थीं और कहीं वहाँ से वैसा रिस्पॉन्स आपको नहीं मिल रहा है। तो देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, ये कार्ड कहता है कि आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं, थोड़े से परेशान हो रहे हैं किसी मसले, किसी इशू को लेकर। और डीपर लेवल के लिए टू ऑफ रोजेस का कार्ड कहता है कि किसी खास रिलेशनशिप में या फिर इन जनरल रिलेशनशिप्स में भी एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज रह सकती हैं। और देखिए ये कोई भी रिलेशनशिप हो सकता है, आपके किसी को वर्कर के साथ, किसी कुलीग के साथ, किसी अथॉरिटेटिव फिगर के साथ हो सकता है, लेकिन ये रोजेस का कार्ड है तो किसी लव्ड वन, किसी क्लोज वन, किसी फैमिली मेम्बर के साथ ये इशू, ये मसला ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए जब भी, भी टू ऑफ रोजेस का कार्ड आता है हम यही कहते हैं कि जितना हो सके आप इस मसले से अपने आप को दूर रखें, आप बहुत ज़्यादा चीज़ों में इन्वॉल्व ना हो। कैसे एक पीस मेंटेन कर सकते हैं, कैसे you know again मैं कहूँगी चीज़ों को ठीक कर सकते हैं, आप उस पर ही ज़्यादा फोकस करें।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए eight of cups and six of roses का कार्ड है। तो देखिए, सबसे पहली बात दोनों ही फ्रंट्स के लिए यहाँ पे रिलेशनशिप्स में कुछ इश्यूज, कुछ मसले रहते हुए दिख रहे हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में टू ऑफ रोजेस का कार्ड भी कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज की बात करता है और देखिए सिक्स ऑफ रोजेस का कार्ड तो बहुत ही clearly the war of the roses की बात करता है। और जैसे कि आप इस कार्ड को देख पा रहे हैं, यहाँ पर टू पार्टीज़ हैं और एक के पास you know flag में रेड फ्लावर है, दूसरे के पास वाइट फ्लावर है। तो यहाँ पे वाइट फ्लावर पीस की बात करता है और कहीं रेड फ्लावर कॉन्फ्लिक्ट की बात करता है। और ये कार्ड भी आपको यही मैसेज देता है कि कैसे एक पीस मेंटेन करें, उस पर आप ज़्यादा फोकस करें। और देखिए सरफेस लेवल के लिए एट ऑफ कप्स का कार्ड कहता है शायद इन्हीं कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ की वजह से या फिर अदरवाइज़ भी आप इमोशनली बहुत ग्रेट फील करते हुए नहीं दिख रहे हैं। कहीं you know कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस, वो जॉय नहीं दे पा रही है। कभी-कभी होता है ना, हमारा मन उचाट सा हो गया, किसी भी चीज़ में मन नहीं लग रहा, कोई भी चीज़ फिर से मैं कहूँगी हमें हैप्पीनेस नहीं दे रही है और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी हमारा मन करता है कि सब चीज़ को छोड़ छाड़ के कहीं दूर चले जाएं। तो देखिए लिटरली कुछ लोगों के लिए ऐसी सी एनर्जीज़ हो सकती हैं और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी चीज़ को छोड़ के आप आगे भी बढ़ना चाह रहे हैं, आप मूव ऑन भी करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है, तो यहाँ पे सबके लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिनसे आप मूव ऑन करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। कुछ के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए कोई जगह हो सकती है, कुछ के लिए कोई प्रोजेक्ट हो सकता है, पढ़ाई हो सकती है, कोई आदत, कोई बिहेवियर हो सकता है। अगेन मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है जिसको छोड़ के आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं या बढ़ रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है मैसेज इन अ बॉटल। तो देखिए लिब्रास, हमारे स्पिरिट गाइड्स, हमारे एंजल्स हमेशा ही हमारे आसपास होते हैं, हमसे कनेक्ट करना चाहते हैं, मैसेजेस के थ्रू हमसे बात करना चाहते हैं और करते भी हैं। लेकिन हम अपने ही मसलों में इतने गुम होते हैं कि ना तो हम उनसे कनेक्ट करते हैं और ना ही हम उनके मैसेजेस को रीड कर पाते हैं। और इस week message in a bottle का कार्ड बहुत ही क्लियर आपको मैसेज दे रहा है कि किसी भी सिचुएशन में अगर आपको नहीं समझ में आ रहा कि आप क्या करें, क्या डायरेक्शन लें, और इसी की वजह से अगर आप परेशान हो रहे हैं तो आप अपने स्पिरिट गाइड से कनेक्ट करें, आप अपने एंजल से कनेक्ट करें, उनके मैसेजेस को रीड करने की कोशिश करें। और देखिए उनके मैसेजेस को अगर आप रीड कर पाएंगे तो बहुत ज़बरदस्त एक क्लैरिटी आप उसी सिचुएशन के लिए ला पाएंगे।
आप बेटर डिसीजंस, बेटर चॉइसेस ले पाएंगे और चीज़ों को भी आप बेटर कर पाएंगे। और देखिए, हमारे जो स्पिरिट गाइड्स होते हैं वो कहीं you know externally जो भी हमारी लाइफ में चीज़ें हो रही होती हैं उन्हीं के थ्रू हमसे बात करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने कोई बैनर देखा और उसमें कोई चीज़ आपको क्लिक करी और आपको लगा कि ये आपके you know परेशानी का एक हल है, या फिर आप कोई मूवी देख रहे हैं, आप कोई सीरियल देख रहे हैं, आप कोई किताब पढ़ रहे हैं, और फिर से मैं कहूँगी कि अगर आप थोड़े से भी अटेंटिव हैं तो उसी में से ही आप अपने स्पिरिट गाइड्स के मैसेजेस को भी रीड कर पाएंगे और अपनी प्रॉब्लम का एक हल भी आप you know ढूंढ पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल इस वीक आप Libra ज़रूर रखें। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colour इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Libras आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।